नमस्कार साथियों, upsc master में आपका स्वागत है। ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स के लेखक प्रोफेसर लास्की ने लिखा है कि क्रिप्स मिशन को भारत भेजा जाना मित्र राष्ट्रों की आंखों में धूल झोंकने के समान था। आखिर इन्होंने ऐसा क्यों लिखा, जानेंगे इस लेक्चर में। हम क्रिप्स मिशन से संबंधित प्रत्येक पहलू को हर लिहाज से चर्चा करेंगे। इस मिशन को भारत भेजने के पीछे क्या कारण विद्यमान थे, इसके क्या उद्देश्य थे और इस मिशन के द्वारा क्या सुझाव दिए गए और उन सुझावों पर भारतीय दलों की क्या प्रतिक्रिया रही। मेरा नाम है मनोज कुमार और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी, जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। चलिए सबसे पहले देख लेते हैं इस मिशन को भारत भेजे जाने के क्या कारण थे। सबसे पहला कारण था, जब अगस्त प्रस्ताव विफल हो गया था तो गांधी जी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह की एक नई कल्पना प्रस्तुत की। यह काफ़ी सफल हो रही थी और अक्टूबर उन्नीस सौ इकतालीस तक छप्पन हज़ार से ज़्यादा व्यक्तिगत सत्याग्रहियों ने अपनी गिरफ्तारियां दे दी थी। इसके माध्यम से भारतीय द्वितीय विश्व युद्ध के प्रति रोष प्रकट कर रहे थे। उन्नीस सौ इकतालीस तक आते आते जर्मनी ने रूस पर आक्रमण कर दिया था, तो जहां एम एन राय जैसे समाजवादी नेता कभी युद्ध के समर्थक थे, अब वो फांसीवादी शक्तियों के विरोधी हो गए थे। अब जापान भी जर्मनी का सहयोग करने के लिए द्वितीय विश्व युद्ध में कूद पड़ा था और ब्रिटिश साम्राज्य का समुद्री गढ़ कहे जाने वाले मलाया सिंगापुर को जीतता हुआ भारत की सीमा म्यांमार तक आ पहुंचा था, जिससे भारतीयों को जापानी आक्रमण का भय सता रहा था। भारतीयों को ऐसा महसूस हो रहा था कि जापान का शत्रु ब्रिटेन है और अगर ब्रिटेन भारत पर शासन करता रहेगा तो वो दिन अब दूर नहीं है कि जापान भारत पर भी आक्रमण करेगा। दिसंबर उन्नीस सौ इकतालीस में अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट ने चर्चिल पर भारत में राजनीतिक सुधार लागू करने के लिए दबाव बनाया, क्योंकि ये यही चाहते थे कि जैसे ही भारत द्वितीय विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्रों का सहयोग करेगा तो जो हालत पस्त चली हुई है उसमें कुछ सुधार होगा। फरवरी उन्नीस सौ बयालीस में चीनी प्रधानमंत्री चियांग कोई-शेक ने भी भारत की यात्रा की और भारत के स्वाधीनता आंदोलन के प्रति अपनी सहानुभूति प्रकट की। साथ ही साथ चर्चिल पर दबाव बनाया कि वो किन्हीं भी परिस्थितियों में द्वितीय विश्व युद्ध में भारत को शामिल करे। ऑस्ट्रेलियाई सत्ता भी भारत में संवैधानिक सुधारों की पक्षधर थी। भारत में देखा जाए तो तेज बहादुर सप्रू, एम आर जयकर जैसे नेता त्वरित डोमिनियन स्टेट चाहते थे और यह चाहते थे कि वायसराय की कार्यकारिणी का विस्तार किया जाना चाहिए और एक राष्ट्रीय सरकार बनाई जानी चाहिए ताकि भारत की रक्षा सुनिश्चित की जा सके।
युद्धकाल में जो ब्रिटिश मंत्रिमंडल गठित किया गया था उनमें क्रिप्स और एटली जैसे उदारवादी नेता भी थे। ये नेता भी भारत में संवैधानिक सुधारों के पक्षधर थे। तत्कालीन दौर में ये अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय परिस्थितियां विद्यमान थी। फलस्वरूप ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल ने भारत सचिव लियो एमरी के सुझाव से इस राजनीतिक गतिरोध को दूर करने के उद्देश्य से ब्रिटिश संसद सदस्य और मजदूर नेता स्टेफर्ड क्रिप्स को बाईस मार्च उन्नीस सौ बयालीस को भारत भेजा। यह एक सदस्य मिशन था। अकेले मिस्टर क्रिप्स भारत आए और भारतीय नेताओं से विचार विमर्श किया और एक योजना प्रस्तुत की। इस योजना में दो प्रकार के सुझाव थे। एक थे युद्ध के दौरान लागू होने वाले सुझाव और दूसरे थे युद्ध के पश्चात लागू होने वाले सुझाव। अब युद्ध के दौरान लागू होने वाले सुझाव कौन कौन से थे? सबसे पहले इस मिशन ने सुझाव दिया भारत द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटेन का सहयोग करेगा, और दूसरा सुझाव दिया कि भारत की सुरक्षा की जिम्मेदारी ब्रिटिश सरकार की होगी, भारतीयों को जापानी आक्रमण से भयभीत होने की कोई आवश्यकता नहीं है। युद्ध के पश्चात लागू होने वाले सुझाव भी दिए कि युद्ध के बाद एक ऐसे भारतीय संघ का निर्माण किया जाएगा जिसका स्तर डोमिनियन स्टेट का है, परंतु इसमें देसी रियासतों को शामिल होने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। जैसा कि हम जानते हैं, अगस्त प्रस्ताव में भी ब्रिटिश सरकार पहली बार डोमिनियन स्टेट की बात को स्वीकार कर चुकी थी। युद्ध के तत्काल बाद एक संविधान निर्मात्री सभा का गठन किया जाएगा जिसमें ब्रिटिश भारत और देसी रजवाड़ों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। इस बात को भी अगस्त प्रस्ताव में ब्रिटिश सरकार कह चुकी थी। वायसराय की कार्यकारिणी में वायसराय और मुख्य सेनापति का पद छोड़कर सभी पदों पर भारतीयों की नियुक्ति की जाएगी। तत्कालीन समय में वायसराय लिनलिथगो थे और जिन्हें भारत में सर्वाधिक समय तक वायसराय रहने का श्रेय प्राप्त है, और मुख्य सेनापति थे वोवेल, जो बाद में वायसराय बनेंगे। संविधान सभा द्वारा निर्मित संविधान को सरकार दो शर्तों पर लागू कर सकेगी। सबसे पहली, भारत का कोई भी प्रांत यदि संविधान से सहमत नहीं है तो उसे वर्तमान संवैधानिक स्थिति बनाए रखने का अधिकार होगा। और दूसरी शर्त थी, प्रत्येक देशी रियासत इस संविधान का अनुपालन करने या इसे अस्वीकार करने के लिए स्वतंत्र होगी। कि अल्पसंख्यकों के अधिकारों की रक्षा की जाएगी और भारत को ब्रिटिश राष्ट्रमंडल के साथ रहने या इससे अलग होने की स्वतंत्रता होगी। यह अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में भाग लेने से भी स्वतंत्र होगा। मोहम्मद अली जिन्ना और लियाकत अली ये मुस्लिम लीग के ऐसे प्रतिनिधि थे जो ऑफिशियली क्रिप्स मिशन से वार्तालाप कर रहे थे। इन्होंने दो आधारों पर इसे अस्वीकार कर दिया। पहला आधार था कि इस मिशन में पृथक निर्वाचन मंडल को मान्यता प्रदान नहीं की गई थी, और दूसरा, चूंकि मुस्लिम लीग मार्च उन्नीस सौ चालीस से द्विराष्ट्रवाद के सिद्धांत पर विश्वास कर रही थी, पाकिस्तान नाम से एक अलग राष्ट्र चाहती थी और इस मिशन में भारत विभाजन की मांग को स्वीकार नहीं किया गया था, तो इस वजह से भी मुस्लिम लीग ने इसे अस्वीकार कर दिया।
कांग्रेस की तरफ से क्रिप्स मिशन के साथ आधिकारिक वार्ताकार थे जवाहरलाल नेहरू और अबुल कलाम आज़ाद। इन्होंने इस प्रस्ताव को इसलिए अस्वीकार कर दिया क्योंकि इसमें अप्रत्यक्ष रूप से भारत विभाजन को स्वीकार किया जा रहा था। सबसे पहली बात, कांग्रेस उन्नीस सौ उनतीस से पूर्ण स्वतंत्रता चाहती थी और दूसरे, यहाँ डोमेन स्टेट की बात की गई थी, संघात्मक व्यवस्था की बात की गई थी, परंतु उसमें देसी रजवाड़ों को शामिल होने के लिए बाध्य नहीं किया जा रहा था। गांधी जी ने इस मिशन पर टिप्पणी करते हुए कहा कि मिस्टर क्रिप्स, अगर आपके पास यही सुझाव है तो आप पहली फ्लाइट से लंदन वापस चले जाएं। यह उत्तरातिथि चेक है, पोस्ट डेटेड चेक कहा। और जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि यह एक ऐसा चेक है जिसे बैंक की दया पर छोड़ दिया गया है। पट्टाभी सीतारमैया ने इस पर टिप्पणी करते हुए कहा कि यह एक ऐसे बच्चे का पोस्टमार्टम मिस्टर क्रिप्स ने किया है जिसका अभी जन्म ही नहीं हुआ है। और दूसरी बात, यह अगस्त प्रस्ताव का ही संवर्धित रूप है। सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद रेडियो से संबोधित करते हुए कहा कि क्रिप्स मिशन रोटी के टुकड़े डालने आ रहा है, पर भारतीय जनता अब इन टुकड़ों पर फिसलने वाली नहीं है। हिंदू महासभा की तरफ से वी डी सावरकर ने क्रिप्स मिशन से वार्तालाप की। उदारवादी संघ की तरफ से एम आर जयकर और तेज बहादुर सप्रू ने, अनुसूचित जाति की तरफ से डॉक्टर अंबेडकर ने और सिख समुदाय की तरफ से सरदार उज्ज्वल सिंह ने। इन सभी ने अपने अपने कारणों से क्रिप्स मिशन के प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। इस प्रकार हम देखते हैं कि क्रिप्स मिशन पूर्णतः सफल रहा और इसकी असफलता पर टिप्पणी करते हुए वायसराय लिनलिथगो ने कहा था कि गांधी जी किसी प्रस्ताव में विश्वास नहीं रखते, ये राजनीतिक फिरौती में विश्वास रखते हैं और राजनीतिक फिरौती है इनके आंदोलन। उम्मीद है क्रिप्स मिशन से संबंधित कंसेप्ट और फैक्ट आपको समझ में आए होंगे। इससे संबंधित आपको एक प्रश्न का जवाब देना है। क्रिप्स मिशन भारत में भेजा गया था। ए द्वितीय विश्व युद्ध के लिए भारतीय समर्थन पाने के लिए, बी सुशासन के लिए भारतीय मांगों को पूरा करने के लिए, सी भारतीय नेतृत्व को ब्रिटिश सत्ता द्वारा सत्ता हस्तांतरण के लिए चर्चा करने और योजना बनाने के लिए, और भारत छोड़ो आंदोलन को स्थगित करने के लिए। आपके हिसाब से जो भी सही जवाब है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।